आज हम आपको सुनाएगे डॉक्टर को बाबया में श्री राम के दर्शन एक बार एक तहसिलदार साइबाबा के दर्शन करने के लिए शेर्दी आये थे उनके साथ एक डॉक्टर जो उनके मित्र थे वे भी आये थे डॉक्टर राम भक्त और जाति से ब्रामन थे वे राम के अतिरिक्त और किसी को न मानते और पुछते थे वे अपने तेसिलदार दोज के साथ इस शर्ट पर शिर्दी आई थे कि वे न तो बाबा के चलन चुएगे और नहीं उनकी आगे सिर्द जुखाएगे नहीं वे उन्हें इस बात के लिए मजबूर करे क्योंकि बाबा यवन मुसल्मान हैं और वे श्री राम के अलावा किसी के आगे सिर्द नहीं चुखाएगे शीर्दी पोचकर जब दोनों साई बाबा के दर्शन करने के लिए मजब गए तो तेसिलदार से पहले उनके डॉक्तर मित्र आगे गए और बाबा के चर्णों में गेर कर मुनना करने लगे यह देखकर सेफिलदार को बड़ा अश्रे हुआ अन्य सब उपस्तिक लोग भी अश्रज में डुबे गए कुछ देर बाद जब उन्हें ने डॉक्तर से इस बारे में पुछा कि आपने अपना इरादा कैसा बदल लिया तब दॉक्तर ने उन्हें बताया कि बाबा के सांदबर उन्हें उनके इश्क स्री राम जी खड़े दिखाई दिये और उनकी मुहनी सूरद देखकर में तुर्द उनके चर्णों में गिर पड़ा जब वह ऐसा कह रहे थे तो उस समय साई बाबा खड़े मुस्करा रहे थे साई बाबा को खड़े देख डॉक्तर को बहुत आश्चरे हुआ कि कहीं वह कोई वपना तो नहीं देख रहे है उन्हें अपने भूल का एहसास हुआ और वे बोले कि साई बाबा को मुस्लमान कहना मेरी बहुत बड़ी भूल थी बाबा तो पूर्ण योगा उतार है अगले दिन से उन्हें उपास करना शुरू कर दिया और प्रन किया कि जब तक बाबा स्वई मर्दित बुलाकर आश्चिवत नहीं देगी तब तब मर्दित नहीं जाऊंगा उन्हें प्रन किये तीन दिन बीट गए चोते दिन उनका खान देश में लेने वला मित्र आया मित्र से कई वर्षों के बाद मिलने पर वह बहुत खुश हुए अपने मित्र के साथ डॉक्टर मर्दित गए जब डॉक्टर बाबा की चर्ण मंदना करने के लिए जुके तो बाबा ने कहा तुम तो मस्दित नहीं आने वाले थे फिर आज के से आये बाबा के वच्चनों को सुनकर डॉक्टर को अपना प्रन याद आया उनक्या हद्य ग्रवित हो उठा और आखों में आच्चों भर गए उसी राद में को साथ बाबा ने डॉक्टर पर अपनी प्रुपा दूश्टी की तो उन्हें सोते हुएगी परमानन्द की अनुभुती गई और वे पन्रा दिनों तक उसी आनन में दुबे रहे उनके बाद वे साथ बाबा की भक्ती के रंग में रंग रहे धन्यवाद